हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे KHT versus MGD Dream11 stats plus info, यानी Khulna Titans versus Minister Group Dhaka के बीच में जो मैच हो रहा है bangladesh t20 league का। लेकिन आपको दोस्तों मैं बताना चाहूँगा ये मैच जो है सेकंड मैच है bangladesh t20 league का। आज जो फर्स्ट मैच था वो आप देख रहे हो तो आपको पता लगा होगा पिच काफ़ी ख़राब है, रन्स करने उतने आसान नहीं है, वही हमें पिच आज भी यूज़ होते दिखेगी। अभी आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जो लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े, भैया बहुत ज़्यादा मिस्टेक कर दिया आपने, जल्दी से जुड़ जाओ। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है लिंक, टॉप के कमेंट में, सबसे ऊपर के कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगा, लेकिन वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वेन्यू वही है, शेरे बांग्ला स्टेडियम ढाका, नाम तो सुना ही होगा। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की सीरीज हुई थी बांग्लादेश से, रन्स नहीं बने थे किसी से। न्यूजीलैंड की सीरीज हुई थी बांग्लादेश से, 130 भी वहाँ विनिंग स्कोर रह रहा था, कुछ वैसा ही यहाँ का विकेट एक्सपेक्टेड है। हालांकि क्योंकि यहाँ पे लोकल प्लेयर्स खेल रहे हैं तो आप 130 140 भी एक्सपेक्ट कर सकते हो। और क्यूरेटर्स ने ये भी बोला है कि थोड़ा सा बेहतर बनाने की कोशिश की गई है विकेट को बल्लेबाजों के हिसाब से भी। खुलना टाइटंस की मुझे ये लाइनअप दिख रही है जिसमें सौम्य सरकार और एंड्रे फ्लेचर आपको यहाँ पे ओपनिंग करते दिख सकते हैं। नंबर 3 पे यासिर अली या फिर रोनी तालुकदार होंगे, वैसे दोनों को भी खिलाया जा सकता है, अगर दोनों भी खेलते हैं तो इसमें यासिर अली नंबर 5 पे आ सकते हैं, ठीक है। रोनी तालुकदार जनरली नंबर 3 के बल्लेबाज है। मुशफिकर रहीम है, काफ़ी सबको पता होगा, यहाँ पे बांग्लादेश के one of the best players है। थिसरा परेरा श्रीलंका के classy allrounder, Mehidy Hasan off break bowler plus बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, अभी रिसेंटली बांग्लादेश के टी ट्वेंटी टीम में सिलेक्टेड थे। सीकू के प्रसन्ना श्रीलंका के लेग स्पिनर है, प्लस बल्लेबाजी कर लेते हैं। शुवो हैं left hand batsman, left arm orthodox. Farhad Reza है, 34 वनडे I think या 30 प्लस वनडे खेल चुके हैं बांग्लादेश के लिए, अच्छे प्लेयर है। Then दो ऐसे प्लेयर जो एक्चुअली टेस्ट मैचेस खेल चुके हैं बांग्लादेश के लिए, कमरुल इस्लाम रब्बी और खालिद अहमद आपको राइट आर्म मीडियम पेस करते दिखेंगे। खुलना टाइटंस की अगर हम बात करें तो सारे प्लेयर्स के मैंने यहाँ पे स्टैट्स लिखे हुए हैं, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स दिख जाएगा। मुशफिकर रहीम से शुरुआत करते हैं, अच्छी खासी 28 की एवरेज है। जेकर अली जिसको नहीं पता, ये अभी रिसेंटली अंडर 19 खेले थे बांग्लादेश के लिए आज से 2 साल पहले लगभग, तो ये भी प्लेयर ठीक है, लेकिन आपको बताऊंगा कि मुशफिकर रहीम ज़्यादा रिनोन्ड है तो उन्हीं को बेहतर है लेना। सौम्य सरकार 171 मैच में 2900 रन, ठीक प्लेयर है, विकेट्स भी है कुछ कुछ, हालांकि थोड़े इनकंसिस्टेंट है। तीसरा परेरा आपको दिख जाएंगे, काफ़ी ज़्यादा रिनोन्ड आपको बता दूं प्लेयर है, बहुत अच्छे मीडियम पेसर है जो रन्स भी कर लेते हैं। सिकंदर रजा अभी जिम्बाब्वे की टीम में यहाँ पे नहीं है, ठीक है, तो इग्नोर कर दो। प्रसन्ना है अच्छे खासे प्लेयर, शरीफुल्ला है काफ़ी नोन प्लेयर है यह बांग्लादेश सर्किट में, लेकिन अभी थोड़े से आप कह सकते हो कि यहाँ पे एक्सपीरियंस की कमी है, जिस वजह से मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ। मेहंदी हसन और शुवो है, यहाँ पे एस शुवो काफ़ी ज़्यादा खेल चुके हैं, इनको आप ट्राई कर सकते हो अगर आप ग्रैंड लीग में लेना चाहो, लेकिन मेहंदी हसन मुझे ज़्यादा सेफ पिक लगेंगे स्मॉल लीग के हिसाब से। नवीन उल हक मोस्ट लाइकली ये मैच मिस करने वाले हैं जितनी अभी तक न्यूज़ है मुझे। बाकी फरहाद रेजा खेलेंगे, अच्छे मीडियम पेसर है। कमरुल इस्लाम लब्बी और खालिद अहमद भी खेलेंगे, ये दोनों भी ट्राइबल रहेंगे। दोस्तों यहाँ पे मिनिस्टर की जो टीम है, मिनिस्टर ग्रुप ढाका, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा उस पर बांग्लादेश के प्लेयर्स है। जैसे ओपनिंग पे आपको मोहम्मद नईम शेख और तमीम इकबाल दोनों लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन मिल जाएंगे, बांग्लादेश के लिए एक्सपीरियंस है। फिर महमूदुल्लाह बांग्लादेश के लिए खेल चुके हैं, शामसुर रहमान खेल चुके हैं बांग्लादेश के लिए, रसल उदाना काफ़ी ज़्यादा आपको पता है इंटरनेशनल क्रिकेट खेल चुके हैं, मशरफी मुर्तज़ा बांग्लादेश के कैप्टन रह चुके हैं, मैंने डाउट इसलिए लिखा है क्योंकि इंजरी डाउट है, ठीक है। Shuvagata Hom right arm off spinner जो थोड़ी बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, अराफात सनी भी थोड़ी बल्लेबाजी कर लेते हैं, तो यहाँ तक इनके प्लेयर्स ऐसे हैं जो कुछ कुछ रन कर सकते हैं। लास्ट में रूबेल हुसैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलर। दोस्तों यहाँ पे मिनिस्टर ग्रुप ढाका की जो एक बार स्टैट्स अगर आप देखोगे तो आपको रियलाइज होगा कि इनके लिए बल्लेबाजी में मोहम्मद शहजाद जो कि डाउटफुल है खेलना, अगर खेलते हैं तो सबसे बेस्ट विकेट कीपर रहेंगे, अदरवाइज आप यहाँ पे जहीरुल इस्लाम को खेलता एक्सपेक्ट कर सकते हो। बल्लेबाजी में तमीम इकबाल पे काफ़ी ज़्यादा दारोमदार रहेगा, साथ में नईम शेख पे, ठीक है, ये दोनों मेन प्लेयर्स रहेंगे। एंड्रे रसल की ही ऑलराउंडर हैं, किसी भी टीम में जाएंगे तो। महमदुल्ला भी इंपॉर्टेंट है। इसी उदाना का आपको बता दूं थोड़ा सा ना फॉर्म खराब रहा है रिसेंटली, अभी श्रीलंका प्रीमियर लीग हुआ था, लंका प्रीमियर लीग इनफैक्ट, वहां पे ये बॉलिंग भी कम कर रहे थे, तो ये चीज़ देख के थोड़ा मुझे डाउट होता है, वरना प्लेयर तो अच्छे खासे हैं। बाकी बॉलिंग में केज अहमद, रुबेल हुसैन, यहाँ पे मशरफ मुर्तज़ा, टीम स्ट्रॉन्ग है और डिफरेंशियल प्लेयर अराफात सनी भी है जिनको ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे, ठीक है। सी इवन मैं ये सेम चीज़ कहूँगा शुभगत होम के लिए भी। दोस्तों या बाय सेल पिक्स में मैं सबसे पहले महमूदुल्लाह के आपको दो शेयर रिकमेंड करूंगा कि आप ले लीजिए। इसके अलावा यहाँ पे सीरो उदाना है, मशरफ मुर्तज़ा भी अच्छी पिक है लेकिन थोड़ा डाउटफुल है खेलना। सौम्य सरकार का रेट काफ़ी हाई है, अगर बॉलिंग नहीं करते तो उस केस में ये थोड़ा सा सेल में मुझे लगता है बेनिफिट दे सकते हैं हमें, तो इनको मैं थोड़ा सेल कर देता हूँ। इसके अलावा हम यहाँ पे अगर और पिक्स देखें, मेहंदी हसन मुझे एक अच्छी पिक लग रहे हैं, बॉलिंग के साथ साथ आपको बल्ले से भी काम करके दे सकते हैं। नवीन उल हक का I am doubtful because ये अफगानिस्तान के लिए खेलने नहीं गए, इन्होंने वहाँ पे कहा कि मैं खेलने को रेडी नहीं हूँ, मैं ब्रेक लेना चाहता हूँ। अगर ब्रेक चाहते हैं तो I don't think कि यहाँ पे भी खेल रहे होंगे। फराद रेजा भी ट्वेंटी फोर में मैं एक ठीक पिक मानता हूँ, उनको भी मैं बाय कर लेता हूँ। बाकी यार थिसरा परेरा यार थर्टी थ्री में बहुत अच्छी पिक है, ठीक है, इनके तो आप थर्टी थर्टी फाइव शेयर्स भी ले सकते हो अगर आप चाहो, रिस्क आपका है, मेरा काम गाइड करना है। दोस्तों ये वीडियो मैंने बहुत टफ कंडीशंस में बनाई है, यहाँ पे सुबह का काफ़ी ज़्यादा इश्यूज चल रहा है, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी हो, चाहे इलेक्ट्रिसिटी की वजह से ही नेटवर्क इश्यूज हैं, तो होपफुली आप समझेंगे। और एक लाइक अगर आपको लगता है कि मेहनत है तो एक ज़रूर कर देना। इसके बाद लेजेंड वीडियो भी आपका आएगा, लगभग उसके भी स्टैट्स मैंने कर ही लिए हैं। अभी हम बात करें दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो देखो यहाँ दो अच्छे नाम मुझे लगे, मुशफिकर रहीम और मोहम्मद शहजाद। जेकर अली मैंने पहले ही बताया अंडर नाइनटीन खेलते थे कुछ साल पहले तक, अच्छे प्लेयर हैं। जहीरुल इस्लाम स्लो खेलते हैं बट ये काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो विकेट इजीली नहीं देते। तो ये जो ऑप्शन है टॉप थ्री में से ही रिकमेंड करूंगा, जिसमें भी मेरे को मुशफिकर रहीम ही सेफ लगे। मोहम्मद शहजाद अगर खेल जाते हैं तो उनको भी आप पिक कर सकते हो, उसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन खेलना अभी डाउटफुल है। बल्लेबाजी सेक्शन में तमीम इकबाल को मैंने ले लिया है, एंड्रे फ्लेचर को ले लिया है, सौम्य सरकार को ले लिया है। यहाँ पे ये टॉप थ्री प्लेयर्स मैंने लिए हैं। आपको बता दूं कि तमीम इकबाल कह सकते हो कि बांग्लादेश के one of the best players है। एंड्रे फ्लेचर वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर है, लेकिन काफ़ी तेज़ खेलते हैं, टी ट्वेंटी लीग्स में काफ़ी नाम है। सौम्य सरकार थोड़ी बहुत आपको मीडियम पेस भी करके दे देंगे, वैसे अच्छे खासे बल्लेबाज है, लेफ्ट हैंडेड प्लेयर है। नईम शेख भी है दोस्तों, ये भी ओपनिंग पे आ जाएंगे, इनको भी आप ले सकते हो, अच्छे प्लेयर है और ज़्यादा कंसिस्टेंट है सौम्य सरकार से। सो ये चीज़ हमें देखनी रहेगी कि इन दोनों में किसको पिक करना है। नाजिबुल्लाह ज़दरान अभी अफगानिस्तान का मैच चल रहा है लाइव, इनफैक्ट अभी आप देख सकते हो वहाँ पे खेल रहे हैं, तो यहाँ पे नहीं खेलेंगे, ठीक है। यासिर अली चौधरी हैं, ये थोड़ा सा मुझे लगता है कि टेस्ट मैचेस टाइप के प्लेयर हैं तो मैं ज़्यादा नहीं ले रहा हूँ, हालांकि ये विकेट इजीली नहीं देते क्योंकि टेक्निकली स्ट्रॉन्ग है, बट मैं ध्यान नहीं दे रहा। शामसुर रहमान टू डाउन पे आएंगे, रोनी तलुकदार अगर खेलते हैं अच्छी ग्रैंड लीग पिक है क्योंकि ये वन परसेंट सिलेक्टेड भी नहीं है और ये थर्टी थर्टी फाइव रन करके दे सकते हैं आपको, ठीक है। तो ड्रीम टीम में आ जाएं तो आप काफ़ी लोगों को डायरेक्टली तंग कर दोगे इनको लेकर। तो सौम्य सरकार और नईम शेख में से आपको एक को ड्रॉप करना पड़ेगा क्योंकि मैं आगे ऑलराउंडर एक एक्स्ट्रा लेना चाहता हूँ। इस मैच में मैं ऑलराउंडर के बिना नहीं जाऊँगा। तो फॉर द टाइमिंग हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम यहाँ थोड़ा सा रिस्क लेके अभी के लिए यहाँ पे सौम्य सरकार को ही ड्रॉप करते हैं। ऑलराउंडर्स में दोस्तों एंड्रे रसल, देखो बॉस हैं, चौके छक्के बड़े लगाते हैं, मीडियम पेस पूरी करते हैं। अभी आपने देखा मेलबर्न स्टार्स के लिए भी ठीक ठाक खेल रहे थे, यहाँ पे आ गए हैं और अच्छा करने वाले हैं मुझे लगता है। साथ ही में मैं महमूदुल्लाह को लूँगा, मुझे लगता है आपको ऑफ स्पिन भी करके दे देंगे। साथ ही में बल्लेबाजी यहाँ पे अपनी bangladesh premier league में यानी बांग्लादेश टी ट्वेंटी लीग में बॉलिंग भी कर लेते हैं। थिसरा परेरा मेरे पास नेक्स्ट ऑप्शन है जिनको मैंने लिया है, अच्छे खासे ऑलराउंडर हैं, क्वालिटी पिक है, मुझे लगता है अभी भी अगर आप देखो तो इतनी एज नहीं है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हिटर हैं, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों सिकुगे प्रसन्ना जो कि अच्छे खासे लेग स्पिनर है, मैंने इनको बहुत बार लिया है, आपने जिसने मुझे फॉलो किया है लंका प्रीमियर लीग में या उससे पहले श्रीलंका इन्विटेशनल टी ट्वेंटी में, बहुत मैच जिताए हैं इन्होंने, दो दो तीन तीन विकेटें निकाली है, लोगों इनको लेके नहीं आते थे, हम वीसी करके जाते थे। तो गुड प्लेयर, इनको भी ले सकते हो। उदाना के ऊपर मैं रेकमेंड करूंगा मेहंदी हसन। मेहंदी हसन क्यों? क्योंकि ये स्पिन भी करेंगे और स्पिन विकेट्स है, प्लस रन्स भी कर सकते हैं। डिफरेंशियल में शुभगता होम है और एस शुभो है। शुभगता होम ज़्यादा आप कह सकते हो कि बॉलिंग करते नहीं है, लेकिन हम कुछ और स्पिन से एक्सपेक्ट कर सकते हो, जबकि एस शुभो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, इनको तो आप ले ही सकते हो। शरीफुल्ला के खेलने के चांसेस ज़रा कम ही रहेंगे। सिकंदर रजा भी जिम्बाब्वे का मैच चल रहा है, वहाँ पर बिजी हैं। बॉलिंग में दोस्तों नवीन उल हक का सिलेक्शन भले ही नाइन्टी परसेंट है, as I have already told I don't think कि ये खेलेंगे। सो उस केस में मुझे लगता है फरहाद रेजा मेरी पहली चॉइस रहेंगे, जो कि मुझे मीडियम पेस करके देंगे, थोड़ा सा लोअर ऑर्डर में रन कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं। मशरफी मुर्तज़ा का I am doubtful खेलेंगे कि नहीं, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ही हैज़ इंजरी कंसर्न, तो अभी ले लेते हैं, नहीं खेलेंगे तो चेंज कर लेंगे। साथ में मैंने रूबेल हुसैन को लिया जो फास्ट बॉलर हैं। दोस्तों केज अहमद का भी यहाँ पे थोड़ा सा मतलब डिफरेंट सा डिफिकल्ट सा लग रहा है खेलना, तो इनको भी अभी मैंने इग्नोर ही किया है, ठीक है। तो अगर कोई प्लेयर में चेंज होता है दोस्तों, यहाँ पे फाइनल टीम आपको कहाँ पे मिलेगी? फाइनल टीम आपको, अरे ये अब्दुल राशिद हुसैन काफ़ी अच्छे बॉलर हैं, खेलते हैं तो ट्राई कर लेना, चांसेस बहुत कम है, ठीक है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा करके आ रहे हैं डोमेस्टिक क्रिकेट में। अभी दोस्तों ये मेरी टीम बनी है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, काफ़ी ज़्यादा मैंने जो ये कोशिश करी है कि शॉर्ट में वीडियो बनाऊँ, बिकॉज मुझे आगे भी एक मैच कवर करना है एंड उसके भी स्टैट्स मुझे करने हैं। सो होपफुली मैं इस वीडियो से आपकी जितनी हेल्प कर पाया उससे आप कुछ ना कुछ अच्छा करोगे। ग्रैंड लीग के लिए मैचेस अच्छे जा सकते हैं, मेरी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में ज़रूर मिल जाएगी। सीवीसी की अगर हम बात करें दोस्तों, मैंने यहाँ अपनी कैप्टनसी एंड्रे रसल को दी है और वाइस कैप्टनसी यहाँ पे बहुत सोच विचार करने के बाद थिसरा परेरा को दी है। ये मेरी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी रही, आप यहाँ पे अपना चेंज जो चाहो कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो से कुछ हेल्प होगी।